Hello friends, my name is Sanjay Chauhan and I welcome you all on the platform of INNOVATORS ADDA. So today in this session we'll be talking about a very important topic. आपको स्क्रीन पे जो लिखा हुआ है वो देख के आइडिया लग गया होगा कि हम किसके बारे में बात करने वाले हैं। सबसे पहले तो मैं आप सभी को thank you बोलूंगा, thank you इस बात के लिए कि आप लोग वीडियोस को देखते हो, सराहते हो, अपने वैल्यूएबल कमेंट जो है उसमें आप डालते रहते हो कि सर इस चीज पे वीडियो चाहिए, सर इसमें ये सुधार किया जा सकता है। So thank you so much, thank you once again. अपना प्यार और स्नेह इस तरीके से बनाए रखिए। चलिए हम लोग वीडियो को शुरू करते हैं। तो आज जो हम लोग बात करने वाले हैं, एक वैकेंसी आई हुई है लेक्चरर की फार्मेसी में, लेक्चरर पोस्ट की वैकेंसी आई हुई है फार्मेसी फील्ड में, उसके बारे में हम लोग बात करने वाले हैं। उसके बारे में क्या बात करने वाले हैं कि वैकेंसी डिटेल्स क्या है, क्या क्या वैकेंसीज की रिक्वायरमेंट है, क्या क्या Eligibility criteria है, पैसा वैसा कितना मिलेगा, कितना <laughs> रोकड़ा मिलने वाला है, एग्जामिनेशन स्कीम पैटर्न क्या होने वाला है एग्जामिनेशन का, syllabus क्या होने वाला है, preparation strategy that is going to be very crucial part. इस चीज को आपको जरूर देखना है, ठीक है। Books क्या क्या हम लोग फटाफट पढ़ लें और जिसकी वजह से सारी चीजें बहुत जल्दी से जल्दी हम लोग तैयार किया जा सके, क्योंकि ये वैकेंसी आ चुकी है, बहुत ज्यादा समय है नहीं इस वैकेंसी के लिए। एक दो महीने बाद या हो सकता है एक महीने बाद ही इसका एग्जाम हो जाए, तो आपके पास बहुत ज्यादा समय नहीं बचा हुआ है। आपको केवल धार लगानी है। अब धीरे धीरे तैयारी आपकी ऑलरेडी उम्मीद कर रहा हूं कि कर रहे होंगे आप, हो चुकी होगी, क्योंकि फार्मेसी से जुड़ाव आपका रहा है। तो ये जो पोस्ट आई हुई है ये UP technical education teaching service examination 2021, ये बेसिकली क्या है कि हर जिले में जो राजकीय डिप्लोमा कॉलेजेस होते हैं, जो पॉलिटेक्निक कॉलेजेस होते हैं, राजकीय पॉलिटेक्निक कॉलेज, राजकीय आईटीआई कॉलेज, तो ये जो वैकेंसी पर्टिकुलरली आई हुई है ये पॉलिटेक्निक कॉलेजेस के लिए आई हुई है। उसमें जो प्रिंसिपल की पोस्ट होती है, उसमें जो टीचर पढ़ाते हैं, they are on the designation of lecturer, assistant professor, associate professor, इस तरीके से सारी डिजिग्नेशन होती है। तो ये पर्टिकुलरली जिसकी मैं बात कर रहा हूं ये लेक्चरर पोस्ट की है, यानी कि डिप्लोमा वालों को जो पढ़ाते हैं उन फैकल्टीज का है जिसको हम लेक्चरर बोलते हैं, ठीक है। चलिए हम लोग आगे थोड़ा बात कर लेते हैं कि आखिर कैसे इसकी प्रिपरेशन की जाए, how we are going to prepare, how we are going to manage. So definitely there should be a right strategy. देखिए एक चीज आप दिल पे मत लीजिएगा इस चीज को, मेहनत तो सब लोग करते हैं, एक मजदूर भी, एक लेबर भी जो है काफी मेहनत करते हैं पूरे दिन भर, लेकिन आउटपुट शायद उन्हें उनके हिसाब से सेटिस्फेक्शन नहीं मिल पाती है चीजें। लेकिन कहीं ना कहीं हमें क्या करना है, मेहनत का कोई तोड़ नहीं है, कोई अल्टरनेटिव नहीं है मेहनत का, लेकिन स्मार्ट वर्क की, हार्ड वर्क के साथ साथ स्मार्ट वर्क की भी जरूरत है, ठीक है। सिलेक्शन लेना है तो definitely you need to be smart apart from the hard work. So चलिए हम लोग बात करते हैं कि इस राइट स्ट्रेटेजी क्या होगी।
तो थोड़ा सा समझ लेते हैं हम लोग वैकेंसी के बारे में समझ लेते हैं कि ये वैकेंसी है क्या एग्जैक्टली, किसके बारे में हम लोग बात कर रहे हैं। तो ये जो वैकेंसी हम लोग बात कर रहे हैं इसको निकाला हुआ है, यानी कि recruiting agency for UPPSC, Uttar Pradesh public service commission, Uttar Pradesh public service commission, Uttar Pradesh Lok Sewa Aayog, जिसका कि अभी ऑफिस आप देख रहे होगे कहां पर ये है, प्रयागराज, जो कि पहले इलाहाबाद था, ठीक है। और इलाहाबाद की नगरी जो है फेमस है संगम के लिए, आपको पता ही है, ठीक है। ये एग्जामिनेशन का नाम है, कब ये फॉर्म जो है, ये डेट वेट सब कुछ है, आप देख लीजिए इसमें ये सारी चीजें मेंशन्ड है, फॉर्म वॉर्म का ये सारी चीजें आपको आइडिया ही होगी। एक थोड़ा सा आइडिया देने की कोशिश किया कि इस तरीके की जो पोस्ट होती है इसका एग्जामिनेशन कौन कंडक्ट कराता है। द रिक्रूटमेंट और कंडक्टिंग बॉडी इज लोक सेवा आयोग। तो अगर आप उत्तर प्रदेश के अलावा मान लीजिए उत्तराखंड से हैं तो definitely Uttarakhand public service commission. If you are from the Bihar तो Bihar public service commission. If you are from the Chhattisgarh then definitely Chhattisgarh Public Service Commission is going to conduct this examination. You need to be aware about this examination. कौन कौन सी पोस्ट इसमें आई हुई है, इस सब चीजों की हम लोग बात कर लेते हैं। प्रिंसिपल की पोस्ट आई हुई है, ठीक है। ये जो प्रिंसिपल की पोस्ट होती है ना, इसमें generally they refer, they recommend the candidate of PhD. The candidate having the PhD degree और experience, definitely they are going to prefer the this type of candidates. Next post जो आपको दिखाई दे रही है वो आपको दिखाई दे रही है लेक्चरर। ये इंजीनियरिंग की ब्रांच है, चूंकि जो इंजीनियरिंग और फार्मेसी पॉलिटेक्निक में एक ही साथ होता है तो उसकी भी पोस्ट आई हुई। वहां पर जो लेक्चरर की जरूरत है, देखिए electrical engineering, civil engineering, electronics, chemical, computer, paint technology, different different branches of engineering. उसके अलावा जो इंपॉर्टेंट है वो ये है जिसकी हम लोग बात करने वाले हैं, lecturer pharmacy. 25 पोस्ट आई हुई है अलग अलग कैटेगरी में। आपसे रिक्वेस्ट है, please do not go on the number of post. आपको तो एक सीट केवल चाहिए ना, आपको केवल एक सीट से मतलब होना चाहिए। 2500 500 उससे क्या लेना देना, हमें उससे कुछ लेना देना है ही नहीं, ठीक है। अब लेक्चरर एक देखिए, इसमें नॉन इंजीनियरिंग की भी बैकग्राउंड यहाँ पर देखिए नॉन इंजीनियरिंग वालों की निकली हुई है, फिजिक्स, केमिस्ट्री, इंग्लिश, मैथमेटिक्स। उसके अलावा वर्कशॉप सुपरिंटेंडेंट, जो इंजीनियरिंग के वर्कशॉप वगैरह होते हैं उसके जो हेड होते हैं वर्कशॉप सुपरिंटेंडेंट, लाइब्रेरियन की भी पोस्ट निकली हुई। तो ये कुछ वैकेंसीज डिटेल है जो मैंने आपसे शेयर करने की कोशिश की है। अब जरा हम लोग देख लेते हैं कि Eligibility criteria क्या है इसका, आखिर lecturer pharmacy का what is going to be the criteria for this post. इसमें देखिए दो है, एक लेवल नाइन ए एंट्री है, एक लेवल टेन है। So level nine A what what basically it says, it says it requires B pharma with first class degree. इसीलिए कहता हूं आपको मेरिट बनाइए, फर्स्ट क्लास आपका result, at least your result should be first class. B pharma with first class, B pharma यानी डिप्लोमा वालों को पढ़ाना है, there is a minimum requirement of B pharmacy, candidate should having the B pharmacy, that is essential qualification. दो तरीके की क्वालिफिकेशन होती है, एक इसेंशियल एक डिजायरेबल। तो इसेंशियल का मतलब कैंडिडेट शुड हैव, कैंडिडेट के पास होना ही चाहिए। तो यहाँ पर लिखा हुआ B pharma plus first class, this is essential qualification, desirable इसमें नहीं मांगा गया है।
लेकिन यहाँ पर टेक्निकल कुछ डिसिप्लिन है, अगर आपके पास if you are having the masters degree, if you are the having the candidate of PhD degree holder, definitely you are having the edge, आपको एडवांटेज मिलने ही वाला है, क्योंकि आपकी एंट्री सत्तावन हजार सात सौ से होने वाली है। ये तो एक बेसिक पे स्केल है, आपको TA, DA, medical allowance, insurance, दुनिया भर की चीजें लेके ये पैंसठ सत्तर हजार तक, सड़सठ हजार, अड़सठ हजार तक, सिक्सटी सेवन, सिक्सटी एट थाउजेंड तक ये पहुंच जाता है। चलिए आगे हम लोग बात करने वाले हैं कि ये स्कीम है क्या किस। तो देखिए इसमें पेपर वन, पेपर दो पेपर होंगे, पेपर वन एक होगा, एक होगा पेपर टू, दो पेपर होंगे। ये जो लिखा हुआ है ये पेपर वन है और ये पेपर टू है। उसके अलावा यहाँ पर देखिए लिखा हुआ साक्षात्कार, शायद स्क्रीन पे आपको नहीं दिख रहा होगा, आपको एचडी क्वालिटी में थोड़ा स्क्रीन करके देखना चाहिए, ठीक है। साक्षात्कार मतलब इंटरव्यू, यानी सौ नंबर का इंटरव्यू भी है। यानी ये जो पहला पेपर है ये कितने नंबर का है, तीन सौ पचहत्तर नंबर का, समझ गए आप। दूसरा भी तीन सौ पचहत्तर नंबर का है, ये मार्क्स की बात बता रहा हूं, और सौ नंबर ये, यानी कि आठ सौ पचहत्तर नंबर, सॉरी ये ये कितना हो गया टोटल, अब जोड़ लीजिए यहाँ पर तीन सौ पचहत्तर, तीन सौ पचहत्तर, ये कितने होगा, और ये एट फिफ्टी टोटल होगा, तो ये एट फिफ्टी मार्क्स का पूरा एग्जाम होने वाला है, ठीक है। तो इसको आप ध्यान से देख लीजिए। अब ये जो पेपर वन है इसमें ध्यान से देखिए आप, तो यहाँ हिंदी भी आपको पढ़नी पड़ेगी, उसके अलावा फार्मेसी वन, यानी कि दो पेपर होने वाले हैं, एक पेपर 375 मार्क्स का, दूसरा पेपर 375 मार्क्स का और प्लस इंटरव्यू, यानी कि 850 टोटल मार्क्स है। लेकिन पेपर वन जो है उसमें हिंदी भी आने वाली है और फार्मेसी आने वाली है। तो हिंदी के क्वेश्चन कितने होंगे, 25 क्वेश्चन, और कितने मार्क्स के, 75 मार्क्स के, यानी कि each question carries three marks. And how many question are going to come from this pharmacy, 100 question, and 100 question 300 marks, means each question carries 300 marks. यानी कि 25 क्वेश्चन हिंदी के होंगे 75 नंबर के, 75 मार्क्स के, 100 क्वेश्चन आपके फार्मेसी के होंगे, सौ नंबर, सौ क्वेश्चन होंगे और तीन तीन नंबर के एक एक क्वेश्चन है तो 300 नंबर के, यानी 375 का पेपर वन हो गया। और टाइम आपको कितना मिलने वाला है, ढाई घंटे मिलने वाला है। So sufficient time is there, time का कोई इशू नहीं है। अब देखिए जो दूसरा पेपर उसमें चेंज क्या है, हिंदी की जगह सामान्य अध्ययन आ जाएगा, जीएस आ जाएगा, जनरल स्टडीज, जीके नहीं, जनरल स्टडीज, सामान्य अध्ययन। जीके और जीएस में फर्क होता है, तो जनरल स्टडीज, तो जनरल स्टडीज में क्या होगा, जो 25 क्वेश्चन हिंदी का था उसको रिप्लेस कर दिया जनरल स्टडीज ने, वो भी 25 क्वेश्चन 75 मार्क्स के, वन क्वेश्चन थ्री मार्क्स। और फिर उसके बाद आएगा आपका फार्मेसी टू, यहां पर देखो लिखा होगा, आप ढूंढना यहाँ पर देखो फार्मेसी टू का भी syllabus लिखा हुआ है यहाँ पर, टेक्सटाइल केमिस्ट्री, ये फार्मेसी टू यहाँ देखो लिखा हुआ है।
समझ गए? यानी कि पहले पेपर में हिंदी प्लस फार्मेसी, दूसरे पेपर में जनरल स्टडीज प्लस फार्मेसी, ठीक है। चलिए, तो ये टोटल हो गया 850 नंबर का, ये पूरा पैटर्न है। अब जरा हम लोग बात कर लेते हैं आगे क्या कैसे। ये syllabus है, एक बार इसको वीडियो को आप लोग पॉज कर करके इसको देखते रहना कि syllabus क्या एग्जैक्टली है, इसको थोड़ा देख लेना। मैं टेलीग्राम ग्रुप में आपसे ये syllabus भी शेयर कर दूंगा, आप वहां से डाउनलोड कर सकते हो, ठीक है। देखिए पेपर वन, मैंने कहा ना कि पेपर वन में भी फार्मेसी आ रहा है और पेपर टू में भी फार्मेसी आ रहा है। तो पेपर वन में anatomy, physiology, pharmaceutical analysis, pharmaceutics, video को पॉज कर करके देख लीजिए और syllabus को पढ़ना जरूरी है। It is going to be very crucial. Inorganic chemistry, organic chemistry, pharmaceutics, इसकी वीडियो पूरी मैंने डाल रखी है, आप वहां से पढ़ सकते हो, ठीक है। बायोकेमिस्ट्री भी कुछ वीडियोस मैंने डाल दी हुई हैं, फिजिकल फार्मास्यूटिक्स की भी कुछ वीडियोस हैं, आप इन सबको देख के पढ़ सकते हो, ठीक है। मेडिसिनल केमिस्ट्री, ये सारे सब्जेक्ट है, ठीक है। उसके अलावा आप देखो फार्माकोलॉजी, फार्माकोलॉजी की मैंने बहुत सारी वीडियोस डाल दी हैं, आप उसको चैनल पे जाके आराम से पढ़ लीजिए। आपका काम मैंने आसान कर रखा है बहुत कुछ, ठीक है। फार्माकोग्नोसी की भी कुछ वीडियोस मैंने डाल दी, जूरिस्प्रूडेंस की मोस्टली वीडियोस मैंने डाल दी हुई हैं, क्वालिटी एश्योरेंस की वीडियोस मैंने डाली हुई हैं, pharmacy practice, industrial pharmacy, biopharmaceutics, pharmaceutical biotechnology, instrumental method of analysis, NDDS. आप लोग एनडीडीएस को हल्के में लेते देखो, एनडीडीएस में यहाँ पर सवाल पूछा जाएगा, targeted drug delivery system, ocular drug delivery system और इंट्रायूट्राइन ड्रग डिलीवरी सिस्टम, ये सारी चीजें देखो पूछी गई है, ठीक है। Pharmaceutical management, regulatory sciences, pharmacovigilance, इन सबसे कॉस्मेटिक साइंसेज, ये सारी चीजें जो है पूछी जाएंगी। तो ये पेपर वन का syllabus है। अब पेपर टू का जरा syllabus हम लोग देखते हैं। अब पेपर टू के साथ क्या था, जीएस था। तो यहाँ पर देखिए फिर anatomy and physiology, analysis, pharmaceutics, subject वही है। जैसे मान लीजिए फार्मास्यूटिक्स में वहां देखो कुछ अलग टॉपिक थे, यहाँ पर फार्मास्यूटिक्स में कुछ अलग टॉपिक है। सब्जेक्ट आप देख के घबराओ मत कि पच्चीस तीस पूछ लिया, नहीं, सब्जेक्ट तो यही दस पंद्रह घुमा फिरा के हैं, लेकिन उसमें टॉपिक चेंज होगा। यहाँ पर अलग टॉपिक पूछ लिया है इन्होंने, देखो वहां पर सूटिक्स में पेपर वन में अलग टॉपिक था, but right now here topic is going to be change, topics are different. उसके अलावा बायोफार्मास्यूटिक्स में इनऑर्गेनिक केमिस्ट्री, ऑर्गेनिक केमिस्ट्री, वही सारे सब्जेक्ट हैं। फार्माकोलॉजी, इम्यूनोफार्माकोलॉजी यहाँ पूछा जा रहा है, टॉक्सिकोलॉजी यहाँ पूछा जा रहा है, यहाँ पर बाकी फार्माकोग्नोसी के बारे में पूछा जा रहा है, फार्मास्यूटिकल जूरिस्प्रूडेंस के बारे में पूछा जा रहा है। सो ये सारी चीजें आपको ध्यान देना है, ठीक है। Quality assurance, pharmacy practice, medicinal chemistry, industrial pharmacy, industrial में यही रेगुलेटरी अफेयर्स वाले, ये फाइनल ईयर का syllabus है, ठीक है। एनडीडीएस भी फाइनल ईयर का syllabus, एनडीडीएस वगैरह की वीडियोस मैंने बना रखी हुई है, जो जो transdermal drug system, micro encapsulation control, already I have made the video. आपके लिए आसान है, आपको कहीं बुक को कुछ पढ़ने की जरूरत ही नहीं है। सीधे जाना एनडीडीएस की प्लेलिस्ट में, सीधे फार्माकोलॉजी की प्लेलिस्ट में, सीधे जूरिस्प्रूडेंस की, सीधे सूटिक्स की, वो टॉपिक आपको वहां मिलेगा ही मिलेगा, डेफिनेटली वो टॉपिक आपको मिलने वाला है वहां पर, ठीक है। इंडस्ट्रियल फार्मेसी के बारे में, biopharmaceutics, biotechnology, instrumental analysis, preventive pharmacy, environmental sciences, ये सबको आपको पढ़ना पड़ेगा। Now the most important thing is books. Books कौन कौन सी पढ़े हम लोग, थोड़ा सा इस चीज के बारे में हम लोग थोड़ा बात करने वाले हैं, ठीक है। देखिए कुछ, अब सबसे पहले आप अगर देख रहे होगे तो हिंदी था, पहले पेपर में हिंदी था, तो हिंदी के लिए मैं रिकमेंड करता हूं ये बुक। अब देखिए ये मेरे पास तो नहीं थी, लेकिन अगल बगल इंजीनियरिंग वाले कुछ बच्चे प्रिपरेशन वगैरह करते हैं जहां मैं रहता हूँ, तो उनसे मैंने ये जुगाड़ किया हुआ है, ठीक है। आदित्य पब्लिकेशन की है, इलाहाबाद की। इसमें काफी अच्छा हिंदी वगैरह जो है काफी अच्छे से दी हुई है, आप इसको आराम से पढ़ सकते हो, ठीक है। 25 क्वेश्चन मायने रखते हैं, 25 क्वेश्चन आपके रैंक आगे पीछे कर सकते हैं, आपको सीट जितनी है उसके अंदर भी कर सकते हैं, लिस्ट से बाहर भी कर सकते हैं। तो हिंदी के लिए आदित्य पब्लिकेशन की ये भी आप देख सकते हो, ठीक है। यहाँ पर सारी चीजें सामान्य हिंदी यहाँ पर देखो लिखा हुआ है, एक ये। और दूसरी जो बुक मुझे थोड़ी अच्छी लगी, ये भी मैं बच्चों से जुगाड़ करके लाया हूँ, क्योंकि मैं फार्मेसी का हूँ तो मैं हिंदी हिंदी कहाँ इसको रखूंगा। तो नालंदा पब्लिकेशन की है और इसको लिखा हुआ डॉक्टर पृथ्वीनाथ पांडे। ये दोनों बुक जो है ना, ये हिंदी की one of the best book बता रहे थे स्टूडेंट, और मैंने देखा तो मुझे भी रियलाइज हुआ काफी अच्छे से दिया हुआ है इसमें, तो आप यहाँ से पढ़ सकते हैं, ठीक है, हिंदी पढ़ सकते हैं। हिंदी के अलावा फार्मेसी, फार्मा फार्मेसी में देखिए फार्माकोलॉजी थी, तो फार्माकोलॉजी के लिए एक ही बुक है, केडी त्रिपाठी लेटेस्ट एडिशन पढ़िए। ये तो सभी फार्मेसी वाले बच्चों के पास होता है केडी त्रिपाठी, हम सभी के पास होता है। अगर केडी त्रिपाठी नहीं पढ़ा तो फिर क्या पढ़ा। उसके अलावा ये छोटू सी बुक जो है ये आपको दिखाई दे रही होगी क्लासिफिकेशन के लिए, बहुत इंपॉर्टेंट है ये, काफी अच्छी बुक है, इससे क्लासिफिकेशन वगैरह में काफी मदद मिल जाती है आपको, ठीक है। बाकी एक बुक ये मेरे पास पड़ी हुई थी फार्मेसी किट करके, ये भी काफी यूजफुल लग रही थी, तो आप इसको भी यूज कर सकते हो, ये भी काफी अच्छी बुक है। आप इसमें सारे syllabus थोड़ा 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 बहुत अच्छे से दे रखा है, एक बुक में सारा syllabus जो है कवर कर रखा है। बाकी एक हमारे टीचर हैं डॉक्टर संजार आलम, और उन्होंने किताब लिखी हुई है GPAT क्रैकर करके, वो भी काफी अच्छी बुक है, अगर आपके पास हो या अपने आसपास दोस्तों तो आप उससे भी पढ़ सकते हैं, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, ठीक है। बाकी जूरिस्प्रूडेंस एक बहुत ही अच्छा सब्जेक्ट होता है, उसके लिए मैं रिकमेंड करता हूं आपको एक बुक, ये है pharmaceutical jurisprudence by N K Jain, शायद ही आपको दिख रही होगी, मेरे पास ये जीरोक्स है, आप जो है बुक मंगवा लेना, या आपके पास किसी से बुक होगी लाइब्रेरी में तो आप इशू करा के उसको पढ़ लेना जूरिस्प्रूडेंस को, ठीक है। लेकिन जूरिस्प्रूडेंस की तो मैंने वीडियो ऑलरेडी बना रखी है, तो आपको बहुत ज्यादा परेशान होने की जरूरत नहीं है, लेकिन आपके पास टाइम है तो definitely you can go for this.
चलिए ठीक है, तो ये फार्मेसी की सारी चीज हो गई। अब जो 25 क्वेश्चन पेपर 2 में जीएस का था, अब इतना समय नहीं है कि जीएस पढ़ा जाए, तो मेरे पास एक जो है रामबाण हथियार दिखा, ल्यूसेंट। ल्यूसेंट का नाम हम लोग बचपन से ही सुनते आ रहे हैं कि ल्यूसेंट ल्यूसेंट। तो ल्यूसेंट का ये जो इंग्लिश वाला एडिशन है, लेटेस्ट वाला, आप इसको लेके पढ़ना, इसमें सब कुछ दिया हुआ है। देखो इसमें अगर देखा जाए ना तो ये सब हिस्ट्री वगैरह सब कुछ देखो कवर कर रखा है इसमें, हिस्ट्री, ज्योग्राफी, पॉलिटी, सब कुछ जो है काम भर का आपका कर रखा है। तो जो 25 क्वेश्चन की तैयारी है वो आप ल्यूसेंट से आराम से कर सकते हो। It is going to be one of the finest book, एक अच्छी बुक है। ल्यूसेंट को सब लोग हल्के में लेते हैं, लेकिन ये बहुत अच्छी बुक लिखी गई है, ठीक है। तो ये कुछ इंपॉर्टेंट बुक्स की बात थी। बाकी टेलीग्राम चैनल में मैंने कुछ बुक्स इंपॉर्टेंट शेयर कर रखी है आपसे, उनकी सॉफ्ट कॉपी भी, उनके लिंक भी है, तो वहां से आप डाउनलोड कर सकते हो। Easily you can download this type of books. अब जरा हम लोग और आगे बात करते हैं। देखिए बात तो हम करेंगे, लेकिन सबसे इंपॉर्टेंट आ जाता है कि आप इस वीडियो को शेयर करना ज्यादा से ज्यादा, ठीक है। अगर आपको वीडियो अच्छी लग रही है, आपको टेक्निक अच्छी लग रही है, आपको इस चैनल से फायदा मिल रहा है, तो डेफिनेटली आपको शेयर करना चाहिए। शेयर करने में क्या होता है यार, और बच्चों का भला होगा आपके साथ साथ, ठीक है। हम सबके फार्मेसी फील्ड में अवेयरनेस आएगी। डेफिनेटली आपको जो है ये बेल आइकन सब्सक्रिप्शन के बाद दबा लेना चाहिए ताकि नोटिफिकेशन आपके पास आए। बाकी फेसबुक, इंस्टाग्राम और ये सब ट्विटर वगैरह पे, यूट्यूब पे है, टेलीग्राम आपको ज्वाइन जरूर करने लेना चाहिए क्योंकि वहां पर नोट्स, कुछ पीडीएफ, पीपीटीज वगैरह मैं शेयर करता रहता हूँ। सो डेफिनेटली आपको फायदा मिलने ही वाला है। चलिए अब प्रिपरेशन स्ट्रेटेजी क्या हो, प्रिपरेशन कैसे तैयारी किया जाए, what what is going to be the best strategy. तो ये जो एक्सपीरियंस मैंने अपने लाइफ में बहुत सारे एग्जाम क्रैक कर रखे हैं, कुछ जगह मैं फेल भी हुआ हूं, तो जो फेल हुआ हूं वो जो नहीं करना, देखिए कोई फेल होता है तो वो बताता है कि क्या नहीं करना है, और जो पास होता है वो बताता है कि तरीका क्या सही है, तरीका। तो दोनों एक्सपीरियंस मैं शेयर कर रहा हूं, जहां मैंने एग्जाम निकाला हुआ है किस तरीके से आप कर सकते हो, जहां फेल हुआ हूं कि क्या नहीं करना है, both experience are associated with me. तो वो सारी चीज हम लोग को थोड़ा सा देखना है। चलिए अब राइट स्ट्रेटेजी क्या हो। देखिए किसी भी एग्जाम को, दुनिया का कोई भी एग्जाम हो, चाहे ये एग्जाम हो चाहे कोई भी एग्जाम हो, डेफिनेटली आपको सबसे पहले syllabus समझना चाहिए। आपको syllabus जरूर समझना चाहिए। syllabus मैंने आपको थोड़ा सा बता दिया, वीडियो को पॉज कर करके syllabus आपको देख लेना है, ठीक है। उसके बाद भी टेलीग्राम चैनल पे अगर नहीं मिलता, टेलीग्राम चैनल से मैं शेयर कर दूंगा, आप वहां से easily you can download this this type of syllabus. फिर आपको एनालिसिस करना है प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन पेपर। अब देखिए ये लेक्चरर के एग्जाम बार बार नहीं होते, लेकिन जरूर कहीं ना कहीं अब अब याद रखिए कि जो लेक्चरर का एग्जाम है प्रीवियस ईयर का क्वेश्चन पेपर आपको कम मिलेगा, तो कोशिश करिए कि जो फार्मेसी लेक्चरर का हुआ है वो क्वेश्चन पेपर मिल जाए। अगर वो नहीं मिलता है तो जितने और लेक्चरर के एग्जामिनेशन हो रहा है, इंजीनियरिंग वाले के हुए हैं या फिर और भी जो इंटर कॉलेज वगैरह के हुए हैं, उनका लोक सेवा आयोग का पेपर निकालिए, उसमें हिंदी किस लेवल की पूछी गई है, उसमें जनरल स्टडीज किस लेवल का पूछा गया है, उससे आपको अंदाजा लग जाएगा।
कि हिंदी किस लेवल की आ रही है, जनरल नॉलेज या जिसको जीएस हम लोग कह रहे हैं जनरल स्टडीज, वो किस लेवल का पूछा गया है, तो आपको आइडिया लग जाएगा। तो उस हिसाब से फिर आप जनरल स्टडीज आप पढ़ लोगे, ठीक है, उस हिसाब से आप हिंदी पढ़ोगे, अपनी पढ़ाई करोगे, ठीक है। और जैसे क्वेश्चन पेपर की डेप्थ एनालिसिस करोगे तो आपको कुछ आइडियाज दिखेंगे कि यार इस टॉपिक से बार बार क्वेश्चन पूछ रहा, पूछा जा रहा है, again and again questions are repeating from this topic. So आपको उस टॉपिक पे ज्यादा सर मारना है, उस टॉपिक पे ज्यादा फोकस करना है आपको, ठीक है। उसके बाद एक इंपॉर्टेंट करके अपना खुद का एक syllabus डिजाइन कर लेना है कि सूटिक्स में मुझे ये टॉपिक पढ़ना है, केमिस्ट्री में ये टॉपिक पढ़ना है, इकोलॉजी में ये टॉपिक पढ़ना है, this topic I need to discuss, I need to revise, I need to prepare notes. ऐसे करके आप कर लोगे तो ये थोड़ा सा आसान हो जाएगा और आपके पास एक नोट्स आ जाएगा, तो लास्ट टाइम पे रिवाइज करने में थोड़ा सा मदद मिलेगी। अब इतनी सारी चीजें आपने रिसर्च कर ली, एक दिन, दो दिन, एक हफ्ता, जितना देना हो आप दीजिए, उसके बाद अपनी प्रिपरेशन स्टार्ट करिए। अब you are fully matured, you are fully in rhythm. अब रिदम में बिल्कुल तैयारी करने के लिए, लेकिन लिमिटेड सोर्स, लिमिटेड सोर्स का मतलब जैसे मैंने जीएस का बताया तो एक पचास किताब लेके बैठ गए तो कुछ नहीं होने वाला है। फिर उसके बाद जैसे आज आपने एक टॉपिक पढ़ा, मान लीजिए टैबलेट पढ़ा, तो उसके क्वेश्चन आप ढूंढिए, टैबलेट के कहीं किस कोई बुकलेट आपके पास पड़ी हुई है उसको लगाइए कि जो टॉपिक आपने पढ़ा क्या वो क्वेश्चन लग रहे हैं आपसे, क्या वो टॉपिक फुली प्रिपेयर हो गया है। इस तरीके से करेंगे तो आपका टॉपिक, एक एक टॉपिक काफी अच्छा प्रिपेयर हो जाएगा। फिर उसके बाद जैसे सारे टॉपिक पढ़ेंगे तो एक टाइम आएगा कि आपके पास, देखिए कभी भी किसी एग्जाम में हंड्रेड परसेंट तैयारी नहीं होती, आप कितना भी सर मार लीजिए, आप दस साल लेक्चरर की प्रिपरेशन कर लीजिए, आपका syllabus कभी खत्म नहीं होने वाला है। तो कोई भी स्टूडेंट हंड्रेड परसेंट syllabus कंप्लीशन के साथ नहीं जाता है, सिक्सटी परसेंट, सेवेंटी परसेंट, एट्टी परसेंट। बाकी स्मार्ट गेस लगाते हैं, वहां दिमाग लगाते हैं, कॉमन सेंस, इस भेजे का, इस खोपड़े का दिमाग को यूज करते हैं, वहां से पेपर आपका इजिली क्रैक हो जाता है, ठीक है। मल्टीपल रिवीजन, यानी एक बार नोट्स बन गए तो you need to focus on multiple revision पे आपको फोकस करना चाहिए। कहीं टेस्ट सीरीज मिल रही है तो आप टेस्ट सीरीज भी लगा सकते हो, लेकिन टेस्ट सीरीज वीरीज से कुछ फायदा ज्यादा होने वाला नहीं है। आप लोग बेवजह टेस्ट सीरीज के पीछे भागते रहते हो, कभी भी टेस्ट सीरीज से क्वेश्चन नहीं आता, चाहे GPAT हो चाहे फार्मेसिस्ट, कुछ भी नहीं आता कभी भी। टेस्ट सीरीज से बस प्रैक्टिस हो जाता है, एक आइडिया मिल जाता है। तो अगर आपके पास बुक बैंक है, कोई बुक है जिसमें सूटिक्स के क्वेश्चन भी है, केमिस्ट्री के भी है, इकोलॉजी के हैं, then why you are running behind this test series, ठीक है। इस चीज को आपको ध्यान देना है। बाकी जब आपके पास नोट्स हो जाएगा, रिवाइज करोगे तो गलती होने का चांसेस कम होगा, क्योंकि अभी इसमें यह नहीं बताया गया कि निगेटिव मार्किंग होगा नहीं होगा, क्योंकि लोक सेवा आयोग जो अभी यूपी पीसीएस एग्जामिनेशन है, आरओ आरओ का जो एग्जामिनेशन अभी हुआ है, उसमें निगेटिव मार्किंग जो थी, तो हो सकता है कि आयोग जो है निगेटिव मार्किंग कर दे इसमें, ठीक है। उसके बाद आप कॉन्फिडेंट है, एग्जाम को जाइए, क्रैक करिए, एकदम गर्दा मचा दीजिए, कोई दिक्कत वाली बात ही नहीं है, खत्म सब कुछ, tata bye bye. So thank you, thanks for your valuable time, have a good day, अपना ध्यान रखिए, नमस्कार।